हेलो दोस्तों, आप लोग को स्टडी Syllabus में स्वागत है। दोस्तों यदि आप लोग 10th class वाले हो तो आप लोग जरूर देखिएगा, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, क्योंकि बायोलॉजी की यहाँ से बाहर क्वेश्चन नहीं पूछेगा आप लोग को ऑब्जेक्टिव में। आप बहुत ही कम समय एग्जाम का है और साइंस का एग्जाम एकदम फटाफट एकदम होने वाली है। और भैया जो कंपटीशन का आदमी है उनके लिए तो एकदम लाभदायक है ही। क्यों है लाभदायक? इसलिए है कि मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अरे जो पूछेगा से यहीं से ना पूछेगा, बाहर से थोड़ी ना पूछेगा। हाँ तो चलिए भैया देखिए आगे। देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन यहाँ पर और मैं बताऊंगा, यहाँ है और। तो चलिए मैं शुरू से स्टार्ट करता हूँ, मतलब स्टार्ट से शुरू करता हूँ, समझ रहे हैं ना? इंग्लिश में बोलिए हिंदी में बतवा वहीं जाता है। चलिए तेजी में खींचता हूँ। सबसे पहले नंबर सजीवों के, देखिए एक नंबर में सजीवों के शरीर में होने वाली, होने वाले विभिन्न क्रियाकलापों के अध्ययन को शरीर क्रिया विज्ञान कहते हैं। बात समझ रहे हैं? शरीर में जो भी विभिन्न, विभिन्न क्रियाकलाप होता है उसके अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? शरीर क्रिया विज्ञान, फिजियोलॉजी। क्या कहते हैं? फिजियोलॉजी। क्या कहते हैं? फिजियोलॉजी। प्रकाश संश्लेषण दो में, प्रकाश संश्लेषण अत्यंत जटिल रासायनिक प्रक्रिया है। इस क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड, जल, क्लोरोफिल, सूर्य प्रकाश के अलावा अनेक एंजाइम तथा रासायनिक पदार्थ भाग लेते हैं। एकदम याद रखिएगा, एकदम याद रखिएगा इसको। हाँ, <coughs> पूछ देता है कि प्रकाश रासायनिक क्रिया में कौन कौन सा पदार्थ भाग लेता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड, जल, क्लोरोफिल, सूर्य प्रकाश और अनेक एंजाइम। लेकिन मुख्य रूप से एक, दो, तीन, चार, ये चार बात आप लोगों को याद रहना चाहिए बस। अब आगे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दो चरणों में होती है, एक है प्रकाशिक अभिक्रिया तथा अप्रकाशिक अभिक्रिया। ठीक है, अब आगे देखिए प्रकाशिक अभिक्रिया कोशिका में उपस्थित क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना, ग्रेना में होती है। प्रकाशिक अभिक्रिया कोशिका में उपस्थित क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना में होती है। समझ रहे हैं? हाँ होती है। उसके बाद देखिए मेरे भाई क्या कह रहा है मेरे प्यारे दोस्तों, कह रहा है इस अभिक्रिया में एटीपी का निर्माण होता है। प्रकाशिक अभिक्रिया में एटीपी का निर्माण होता है, जिसका पूरा नाम होता है एडिनोसाइन, ए से हो गया एडिनो, ठीक है, एडिनोसाइन, और टी से ट्राई और पी से फॉस्फेट, तो एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। आगे बढ़ देते हैं। आगे क्या कह रहा है देखिए ध्यान से, श्वसन क्रिया चार चरणों में होती है। एक स्वच्छवास, ठीक है, गैसों का परिवहन, आंतरिक श्वसन, कोशिकीय श्वसन। ठीक है मेरे भाई। चलिए, श्वसन में भोजन के अवयवों का ऑक्सीकरण होता है। श्वसन में भोजन के अवयवों का ऑक्सीकरण होता है, ये आप लोगों को पूछ सकता है कि श्वसन में भोजनों का ऑक्सीकरण अवकरण क्या होता है, तो ऑक्सीकरण।
अब कह रहा है ग्लूकोज में पायरुविक अम्ल का बनना ग्लाइकोलिसिस कहलाता है। ग्लूकोज से पायरुविक अम्ल का बनना ग्लाइकोलिसिस कहलाता है, समझ रहे हैं ना। हाँ, अब क्या कर रहा है आगे, आगे देखिए, ध्यान से, ध्यान से देखिए। उसके बाद आप लोग एक बात जान लीजिए भैया कि पौधों की जड़ें रसाकर्षण, ठीक है, रस रसाकर्षण द्वारा मृदा से जल एवं उसमें घुले लवणों का अवशोषण करती है, रसाकर्षण द्वारा, ठीक है। हाँ, अब आगे कह रहा है कि पौधों में क्या चीज में, तो पौधों में अवशोषण की क्रिया जड़ के मूल रोम प्रदेश में होती है। जड़ों में जो होता है दोस्तों, पौधों के जड़ों में श्वसन की क्रिया होता है ना, तो मूल रोम प्रदेशों में होता है। आगे देखिए, पौधों में पौधों में जल वाष्पोत्सर्जन, ठीक है, के कारण उत्पन्न रसारोहण द्वारा ऊपरी सिरों पर हो पहुंचता है। वाष्पोत्सर्जन द्वारा ऊपरी सिरों पर पहुंचता है पौधों में जल, समझ रहे हैं ना। हाँ, रसारोहण होता है मतलब। आगे देखिए, आगे कौन सा चैप्टर है, तो जीवन जनन कैसे होता है। <coughs> सॉरी, जनन एक विशिष्ट जैव प्रक्रिया है, ठीक है, जनन एक विशिष्ट जैव प्रक्रिया है मेरे प्यारे भाई। जनन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा सजीवों की एक पीढ़ी अपने जैसे गुणों और विशेषताओं वाली दूसरी पीढ़ी को जन्म देती है। मतलब मेरा बात समझिएगा, मतलब जनन वह प्रक्रिया है जिसमें जो है सजीवों की एक पीढ़ी से ना अपने गुण जैसे विशेषताओं वाली दूसरी पीढ़ी को जन्म देती है। जैसे मैं बताएं, मैं बताऊं तो सुनिए, जैसे मेरे माता पिता, मेरे माता पिता मतलब अपना गुण जैसा और विशेषता वाली दूसरी पीढ़ी, यानी हो सकता है तो माता के ही योगदान से जो है पिता के योगदान से बेटा और बेटी जन्म लेता है, समझ रहे हैं ना, और उनका जो है रक्त मिलता है, समझ रहे हैं ना। वंशानुगत रोग जो होता है दोस्तों, माता पिता दादा पोता सब एकदम लगातार चलते रहता है। अब जनन दो प्रकार का होता है, एक लैंगिक, एक अलैंगिक और एक लैंगिक, एक अलैंगिक एक लैंगिक, ठीक है। अलैंगिक, आगे देखिए, अलैंगिक जनन में नर मादा की आवश्यकता नहीं होती, पर लैंगिक जनन में नर मादा की आवश्यकता होती है। अलैंगिक में नर मादा की जरूरत नहीं है, लेकिन लैंगिक में नर और मादा की जरूरत है। बात मेरा समझिएगा। हाँ, अलैंगिक जनन की चार विधियां हैं अलैंगिक में, विखंडन, मुकुलन, पुनर्जनन एवं कायिक। देखिए, विखंडन, मुकुलन, पुनर्जनन और कायिक, ये सभी अलैंगिक जनन के उदाहरण हैं, समझ रहे हैं। हाँ, अलैंगिक जनन के उदाहरण है। क्या क्या है, तो विखंडन, मुकुलन, पुनर्जनन एवं कायिक। आगे देखिए मेरे भाई, आ देखिए, मैं जो कहना चाहता हूँ प्यारे भाई, अगर आप लोग नए नए हैं तो दोस्तों आप लोगों को मैं पूरा के पूरा एकदम <coughs> परीक्षा तक मैं बताते रहूँगा, ठीक है। कायिक जनन में शरीर का कोई भी भाग, कायिक जनन में शरीर का कोई भी भाग नया जनन कर सकता है। बात समझ रहे हैं, नया जनन कर सकता है। उसके बाद कृत्रिम माध्यम में कोशिका ऊतक या जीव के द्वारा पौधों को उत्पन्न करना सूक्ष्म प्रवर्धन कहलाता है। मतलब कृत्रिम मतलब बनावटी होता है मेरे भाई। कृत्रिम माध्यम में कोशिका या कोशिका ऊतक या जीव के पौधों में उत्पन्न करना सूक्ष्म प्रवर्धन कहलाता है। आगे देखिए, एक लिंगी जीवों में नर मादा स्पष्ट रूप से अलग होते हैं। एक लिंगी जीवों में नर मादा स्पष्ट रूप से अलग होते हैं। या तो नर होगा एक लिंगी में, या नहीं तो मादा होगा, स्पष्ट रूप से अलग होता है। बात मेरा समझ रहे हैं? हाँ। उभयलिंग जीवों में नर मादा दोनों प्रकार के युग्मक बनाते हैं। उभयलिंग में नर और मादा दोनों होते हैं, और एक लिंगी में कोई एक होगा, ठीक है। हाँ, केचुआ, देखिए केचुआ, फीता कृमि, हाइड्रा आदि उभयलिंगी जीव है। केचुआ, ध्यान से सुनिए, केचुआ, फीता कृमि और हाइड्रा उभयलिंगी जीव है। कैसा जीव है? उभयलिंगी जीव है। कौन कौन है? केचुआ, फीता कृमि, हाइड्रा। याद रखिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। अब कह रहा है प्राथमिक यौन अंगों को जनन अंग कहते हैं। प्राथमिक यौन यौन अंगों को जनन अंग कहते हैं। अब आगे देखिए, अंडाशय और गर्भाशय में होने वाली चक्रीय क्रियाएं रजोधर्म चक्र कहलाती है। अंडाशय और गर्भाशय, सुनिएगा, अंडाशय और गर्भाशय में होने वाली चक्रीय क्रियाएं रोज धर्म चक्र कहलाती है। याद रखिएगा, अंडा में हो या क्या चीज में हो, गर्भाशय में हो। रोज धर्म के 12 से 14 दिन बाद अंडोत्सर्जन होता है, अंडोत्सर्ग होता है, अंडोत्सर्ग होता है। रोज धर्म के 12 से 14 दिन बाद अंडोत्सर्ग होता है। अब भ्रूण का गर्भाशय से जुड़ने को आरोपण कहते हैं। भ्रूण का गर्भाशय से जुड़ने को आरोपण कहते हैं, ठीक है। अब क्या कह रहा है, प्लासेंटा, प्लासेंटा से भ्रूण को पोषण और ऑक्सीजन प्राप्त हो, होती रहती है। यानी कि भ्रूण मतलब प्लासेंटा से भ्रूण को, मतलब पूछेगा कि भ्रूण को पोषण एवं ऑक्सीजन कहाँ से प्राप्त होता है, तो प्लासेंटा से होता है भ्रूण को। समझ रहे हैं। आगे देखिए मेरे भाई, देखिए भैया, आप लोगों को मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ, गर्दा छोड़ा दीजिए एकदम एग्जाम में जाकर। हाँ, ऑब्जेक्टिव एक भी छोड़ करके नहीं आइए। मैं अभी डाला हूँ बायोलॉजी के, फिर मैं डालूंगा आप लोगों के लिए, ठीक मतलब थोड़ा देर बाद मैं आप लोगों के लिए डाल दूंगा एकदम केमिस्ट्री का, ठीक है। हम्म।
अब आगे देखिए क्या कह रहा है मेरे भाई, गर्भाशय की समाप्ति पर पूर्ण विकसित भ्रूण का जन्म लेना प्रसव कहलाता है। गर्भा गर्भावस्था की समाप्ति होता है ना, तो विकसित भ्रूण का जन्म लेना प्रसव कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रसव कहलाता है। आगे देखिए, जनन में एक कोशिका द्वारा डीएनए डीऑक्सी, ठीक है, ribose nucleic acid, deoxy ribose nucleic acid, तो क्या करा, जनन में कोशिका द्वारा डीएनए प्रकृति का निर्माण तथा अतिरिक्त कोशिकीय संगठन का सृजन होता है, ठीक है, डीएनए द्वारा। आगे देखिए, आगे कह रहा है यदि हाइड्रा जैसे जीवों का शरीर कई टुकड़ों में अलग हो जाए तो प्रत्येक भाग से पुनरुद्भवन मतलब पुनरुद्भवन द्वारा नए जीव विकसित हो जाते हैं। इसमें कुछ मुकुलन उभर कर नए जीव में विकसित हो जाते हैं। बात समझ, कुछ मुकुलन उभर कर नए जीव में, मतलब फिर नया नया उसी से बनता है। तभी तो इसको कहा गया है मेरे भाई कि मतलब ये मतलब कि जो बिना मतलब कि जो अकेला ही सब चीज कर सकता है, मतलब ये अलैंगिक में आ गया है। अब एड्स, एड्स एडिनोसाइन, ठीक है, एडिनो सॉरी इसका होता है एडिनो सिंड्रोम, ऐसे का होता है एड्स का, हाँ एडिनो इसी तरह डिफिशियंसी सिंड्रोम ऐसे होता है। तो आगे देखिए, एड्स अत्यंत घातक रोग है जो यौन संक्रमण, संक्रमित रक्त और संक्रमित भ्रूण से होता है। मतलब यौन जो संक्रमण होता है, संक्रमित रक्त होता है, संक्रमित भ्रूण होता है, इसी से एड्स फैलता है। और इसका टीका होता है आप लोगों को दोस्तों H I V, H I V जानते हैं, एच I V sorry. आगे देखिए, नियंत्रक एवं समन्वय, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। तंत्रिका तंत्र के प्रमुख भाग केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, परिधीय तंत्रिका तंत्र और स्वायत्त तंत्रिका तंत्र है। तंत्रिका तंत्र के कौन कौन सा भाग है? तो देखिए केंद्रीय तंत्रिका तंत्र एक हो गया, एक परिधीय तंत्रिका तंत्र हो गया, और तीन नंबर में हो गया स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। ठीक है मेरे भाई। अब कह रहा है तंत्रिका मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका है। तंत्रिका जो है मेरे भाई मानव शरीर में सबसे बड़ा भाग है, ध्यान में रखिएगा। तंत्रिका जो है मानव शरीर में सबसे बड़ी भाग है।
अब कह रहा है सजीवों में अंगों तथा, सजीवों में अंगों तथा क्या चीज में, तो सजीवों में अंगों तथा अंग तंत्रों का समन्वय हार्मोन, हार्मोन और तंत्रिकीय दोनों से होता है। तो हार्मोन रासायनिक है जबकि तंत्रिकीय वैद्युतीय है। बात समझ रहे हैं? पूछेगा निम्न में कौन सा रासायनिक का काम करता है, तो हार्मोन, और कौन सा वैद्युतीय का काम करता है, तो तंत्रिकीय। समझ रहे हैं मेरे भाई? हाँ। अब कह रहा है पौधों में तंत्रिकीय नियंत्रण का अभाव होता है, पौधों में तंत्रिकीय नियंत्रण का अभाव होता है, ठीक है। अब कह रहा है अंतःस्रावी ग्रंथियां नलिका विहीन होती है, अपने स्राव को सीधे रक्त परिसंचरण में मुक्त करती है। मतलब अंतःस्रावी ग्रंथियां नलिका विहीन होती है तथा अपने स्राव को सीधे रक्त परिसंचरण में मुक्त करती है। आगे देखिए, आगे क्या कह रहा है, तंत्रिका हमा तंत्रिका तंत्र हमारी ज्ञानेंद्रियों द्वारा सूचना प्राप्त करता है तथा हमारी हमारी पेशियों द्वारा क्रिया करता है। ज्ञानेंद्रियों द्वारा सूचना प्राप्त करता है और पेशियों द्वारा क्रिया करता है। कौन करता है? तो तंत्रिका तंत्र। मानव मस्तिष्क तीन झिल्लियां से ढका होता है। मानव का मस्तिष्क जो है कौन सा? तीन से। तो देखिए यहाँ पर अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। अग्र, मध्य, पश्च। अग्र मतलब आगे, मध्य मतलब बीच में, पश्च मतलब पीछे। ठीक है मेरे भाई। अब आगे देखिए, अब कह रहा है शरीर में अग्र मस्तिष्क पूरे मस्तिष्क का दो तिहाई भाग होता है। ठीक है, अग्र मस्तिष्क जो है पूरे मस्तिष्क का दो तिहाई मतलब दो बटा तीन। तो, तो, तो बात समझ रहे हैं, एक में से घटा दीजिए तो बाद बाकी बचल रहेगा सो हो जाएगा, तो एक बटा तीन बच गया है। समझ रहे हैं? हाँ, अग्र मस्तिष्क मतलब ज्यादा है। अब ध्यान दीजिए, मेरु रज्जु खोपड़ी के महारंध्र से निकलकर कशेरुकाओं की तंत्रिका नाल से होती हुई, मतलब होती हुई अंत में कमर तक फैल फैली रहती है। मतलब फिर से सुनिए, मेरु रज्जु खोपड़ी के महारंध्र से निकलकर करे सॉरी कशेरुकाओं की तंत्रिका नाल से होती हुई अंत में कमर तक फैली रहती है। <coughs> अब आगे देखिए मेरे भाई, आगे क्या कह रहा है, स्वायत्तता स्वायत्तता तंत्रिका के दो भाग होते हैं, एक होता है अनुकंपी, एक होता है परानुकंपी।
प्रतिवर्ती क्रियाएं अनैच्छिक होती है। प्रतिवर्ती क्रियाएं कैसी होती है दोस्तों? ऐच्छिक या अनैच्छिक? तो अनैच्छिक होती है। आगे देखिए मेरे भाई, अनुवांशिकता एवं जैविक जनन के समय उत्पन्न विभिन्नताएं वंशानुगत हो सकती है। जनन के समय उत्पन्न विभिन्नताएं वंशानुगत हो सकती है। मतलब मेरा बात समझ रहे हैं? मतलब जिसके घर में जन्म लेगा उसी का ना वंश होगा। हाँ भाई, Gregory John Mendel, Gregor John Mendel को अनुवांशिकता का जनक या पिता भी कहा जाता है। कारक जीन अनुवांशिकता गुणों को परिवार में आगे बढ़ाता है। कारक जीन अनुवांशिकता गुणों को परिवार में आगे बढ़ाता है। मानव में तेईस जोड़े गुणसूत्र और तीन हजार से चार हजार तक जीन होते हैं। गुणसूत्र तेईस जोड़ा यानी कि छियालीस और <coughs> तीन हजार से, सॉरी दोस्तों, तीस हजार से चालीस हजार तक जीन होते हैं। अब आगे है जीन गुणसूत्रों, जीन गुणसूत्रों में, जीन गुणसूत्रों में निश्चित स्थानों पर स्थित होते हैं। ठीक है, जीन जो है गुणसूत्रों में, जीन जो है गुणसूत्रों में निश्चित स्थानों पर उपस्थित रहते हैं यानी स्थित रहते हैं। यही अनुवांशिकता गुणों को अलग अगली पीढ़ी तक लेकर जाते हैं। अतः गुणसूत्रों को चारित्रिक लक्षणों का वाहक कहा जाता है। आगे क्या कह रहा है मेरे भाई? कह रहा है, ध्यान दीजिए क्या कह रहा है, सो कह रहा है कि डीएनए अनुवांशिकता सूचनाओं को उत्पन्न करता है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग होता है दोस्तों, हाथ छापन विधि होता है। विषाणु में अनुवांशिकता तथा सॉरी अनुवांशिकता तत्व डीएनए है, लेकिन रिट्रोवायरस में आरएनए है। रिट्रोवायरस में आरएनए, अनुवांशिकता तत्व डीएनए। ठीक है मेरे भाई, आगे बढ़ देते हैं फटाफट। चलिए थोड़ा सा खींचिए देते हैं पूरे आई, क्या करें, है कि नहीं? अरे आप लोगों के लिए मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, आप लोग भी मेरे लिए कुछ कर पाइएगा कि नहीं? अच्छा नंबर लाइएगा तब ना मैं जानूंगा कि आप लोग मेरे लिए कुछ किए हैं। डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सीराइबोस न्यूक्लिक एसिड है। आरएनए का पूरा नाम नाम री राइबो न्यूक्लिक एसिड या रिबो न्यूक्लिक एसिड है। ठीक है मेरे भाई, अब आगे देखिए क्या कह रहा है, ध्यान से थोड़ा बड़ा कर देते हैं। चलिए बड़ा हो गया है। गुणसूत्र, गुणसूत्र कोशिका विभाजन के समय दिखाई देती है। गुणसूत्र जो है दोस्तों कोशिका विभाजन के समय ही दिखाई देती है। कैरियोटाइप कोशिका गुणसूत्र का भाग होती है। कैरियोटाइप कोशिका गुणसूत्र का भाग होती है। डीएनए दुई चक्र चक्राकार रचना है। डीएनए दुई डाइऑक्सी है ना, तो दुई नहीं हुआ, ऐसे याद रखिए ना। जो वाटसन और क्रिक और विल्किंसन को इस रचना के खोज का नोबेल पुरस्कार मिला, वाटसन क्रिक और विल्किंसन को।
डीएनए के न्यूक्लिक न्यूक्लियोटाइड में पूरक गुण के कारण इसे अनुवांशिक अभिनियंत्रण का हथियार कहा गया है। मतलब किसी को पकड़ने का, इसी से ना डीएनए चेक होता है ना भैया, तो उससे जो है ना चोर चाहे कुछ भी, मतलब मान लीजिए कुछ भी किया, रेप या कुछ भी करता है तो पकड़ा जाता है गुणसूत्र से। नर में एक्स वाई लिंग सूत्र, जबकि मादा में एक्स एक्स होता है। यदि नर, देखिए यहाँ पर एक्स आ वाई है, ये हो गया एक्स एक्स, ये हो गया पुरुष, पुरुष पी, ये हो गया महिला एम। तो याद रखिएगा, अगर एक्स एक्स मिलता है तो बेटी, आ एक्स वाई मिलता है तो बेटा। समझ रहे हैं ना मेरा बात? हाँ चलिए आगे बढ़े। हाँ, जैव विकास अत्यंत धीमी गति से होने वाले क्रमिक परिवर्तन है, परिवर्तन है। जैव विकास अत्यंत धीमी गति से होने वाली क्रमिक परिवर्तन है। समझ रहे हैं ना मेरे भाई? हाँ, और उसके बाद क्या कह रहा है, मानव में, मानव के विकास के अध्ययन से हमें पता चलता है कि हम सभी एक ही स्पीसीज के, मतलब एक ही पदार्थ के सदस्य, मानी एक ही स्थिति, यानी कि एक ही चीज से हम लोग बने हुए हैं, जिसका उदय अफ्रीका में हुआ और चरणों में विश्व के विभिन्न भागों में फैला। मतलब अफ्रीका में हुआ है, समझे, और पूरा में फैला है। और देखिए मैं एक बात बताना चाहता हूँ, आज के डेट में अफ्रीकी महादेश पीछे है, सब आगे बढ़ गया है, जिसे हुआ से भागा है ऐसे। तो कहावतें हैं, माई बाप को छोड़ेगा तो माई बाप को तो भिखारी बनाइए ना देगा। वही बात है मेरे भाई। हाँ आगे बढ़ते हैं, बढ़ जाए आप लोग कहिए ना। हाँ तो हाँ चलिए। हमारा पर्यावरण, पर्यावरण उन सभी दशाओं या पदार्थों का योग है जो जीवों के जीवन और विकास को प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से प्रभावित करता है। हम लोग पर्यावरण में जीने वाले हैं, ये तो जानबे करते हैं। आगे देखिए, एक निश्चित समय में खास स्थान में पाए जाने वाले कुल पौधों एवं जंतुओं की संख्या को बायोटा कहते हैं। मतलब जिस पर्यावरण में मतलब निश्चित रूप से मतलब पेड़ पौधा रहे, जीव जंतु रहे, तो उसको बायोटा कहेंगे। आगे देखिए, आगे देखिए, एक निश्चित समय में खास स्थान में पाए जाने वाले कुल पौधों की संख्या को, कुल पौधों की संख्या को फ्लोरा कहते हैं। ध्यान से सुनिए, कुल पौधों एवं जंतु कहेगा तो बायोटा, ठीक है, और कुल केवल पौधा कहेगा तो फ्लोरा। तो फ्लोरा मतलब पत्ता, पत्ता फ्लोरा, समझ रहे हैं ना, पेड़ पौधा। और दोनों तो दोनों तो बायोटा मतलब बांट देना है दोनों में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक निश्चित समय में खास स्थान में पाए जाने वाले कुल जंतुओं की संख्या को फौना कहते हैं। एक निश्चित समय में खास स्थान में पाए जाने वाले कुल जंतुओं की संख्या को फौना कहते हैं।
अगर जंतु अकेला रहेगा तो फौना कहेंगे, ठीक है। हाँ, आगे बढ़ते हैं फटाफट। देखिए, माफी चाहता हूँ इतना होने के लिए, ध्यान दीजिएगा मेरे भाई। आगे क्या है सो ध्यान दीजिए। <coughs> आगे कह रहा है कि जैव एवं अजैव, जैव एवं अजैव कारक के बीच पदार्थ एवं ऊर्जा के आदान प्रदान का प्रक्रियात्मक एवं परितंत्र या पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है, ठीक है। एक क्षेत्र के सभी परिस्थिति तंत्रों को एक साथ मिलाने से प्राप्त बड़ी इकाई को जीवोम या बायोम कहते हैं, ठीक है। सभी को मिला देंगे तब। अब क्या कर रहा है आगे, आगे देखिए, अब खत्म होने वाला है भाई, वीडियो लमसम बाईस मिनट का बन गया है, अब खत्म होने वाला है, एकदम चार मिनट से पाँच मिनट में खत्म हो जाएगा। कथी कह रहा है कि विश्व भर के समस्त बायोमों को मिलाकर एक बड़ी इकाई का निर्माण होता है जिसे जीवमंडल कहते हैं। यह विशालतम स्वयंपोषी जैव तंत्र है, ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र है। वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित नहीं हो पाते हैं उन्हें अजैव निम्नीकरणीय कहते हैं, जैसे प्लास्टिक, भारी धातु मतलब पारा, ये सब, आर्सेनिक, कैडमियम। आ जानते हैं जिस चीज में कैडमियम निकल गया, समझे, पारा निकल गया तो वह कैंसर उत्पन्न कर देता है, मतलब पोलियो मार देता है, ठीक है। आर्सेनिक, सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ ठीक है ठीक है, आर्सेनिक निकल गया तो किडनी डैमेज कर देता है। हम्म। आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कर रहा है कि प्रकृति में पाए जाने वाले उपयोगी पदार्थों को प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। ये तो बात आप लोग जानबे करते हैं। आगे देखिए इधर, ऐसे संसाधन जिसकी उपलब्धता सीमित है और मनुष्यों की क्रियाओं द्वारा समाप्त हो रहे हैं को क्षय योग्य प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। मतलब मान लीजिए कि जिसका संसाधन जो है मनुष्य द्वारा उपयोग हो रहा है, अब वो धीरे धीरे खत्म होते जा रहा है तो क्षय न हुआ। हाँ, जैसे खनिज, कोयला, पेट्रोलियम हम लोग ज़्यादा यूज करते हैं। ऐसे संसाधन जो मनुष्यों की क्रियाओं द्वारा समाप्त नहीं हो सकते हैं को अक्षय प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। जैसे हवा, सूर्य, प्रकाश, ये सब हो गया, पृथ्वी के अंदर गर्मी सब। ऐसे संसाधन जिनका प्राकृतिक में चक्रीकरण हो सकता है, नवीकरणीय स्रोत का लकड़ी या जल। मतलब हम लोग मतलब पेड़ उगाएंगे फिर लकड़ी बनेगा, फिर जल को मतलब हम लोग पीते हैं फिर निकालबे करते हैं, समझबे करते हैं आप लोग अपना तरीका से। ऐसे संसाधन जो एक बार प्रयोग करने के बाद समाप्त हो जाते हैं और जिनका चक्रीकरण नहीं हो पाता है अनवीकरणीय स्रोत कहलाता है। जैसे में कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस।
अब क्या है, इकाई क्षेत्र में पाए जाने वाले पौधे जंतु उनको उनके आ, मतलब वास स्थान एवं उनके बीच परस्पर संबंध को जैव विविधता कहते हैं। ठीक है, आगे देखिए क्या कर रहा है आगे, भूमि के बीच, भूमि के नीचे पाए जाने वाले जल को भूमिगत जल कहते जानवे करते हैं। वर्षा जल या उपयोग हो चुके जल को भूतल में संग्रह करना जल संग्रह कहलाता है। ठीक है, जैसे हम लोग खद्दा खन का पानी नहीं गिराते हैं, हाँ। जल का पर्यावरण में परिवहित होते रहना जल चक्र कहलाता है। हाँ सही है। आगे देखिए, सूक्ष्म या छोटे पौधे या जंतु जो तालाब, नदी, समुद्र इत्यादि की तरह तरह इत्यादि की तरह, समझ रहे हैं ना, हाँ, इत्यादि की सतह पर स्वतंत्र रूप से तैरते रहते हैं को प्लावक कहते हैं। तैरते रहते हैं सूक्ष्म जीव तालाब उलाब में तो उसको प्लावक कहते हैं। अब है ओजोन परत पृथ्वी की सुरक्षा पराबैंगनी विकिरण से करती है। ठीक है, ओजोन परत जो है पराबैंगनी किरण से हम लोगों को बचाती है, मतलब कैंसर उंसर नहीं होने देती है। अब आगे क्या कह रहा है कि वन्य संपदा की सुरक्षा के लिए वृक्षों को काटना बंद कर देना चाहिए, नए पेड़ लगाना चाहिए और जंगलों की कुशल प्रबंध होना चाहिए। समझ रहे हैं ना, मतलब मतलब कि जे पर्यावरण को बचाने के लिए। अब आगे कह रहा है पर्वतीय क्षेत्रों में पेड़ों को काटने से बचाने के लिए महिलाओं द्वारा वृक्षों से चिपक कर वृक्ष बचाने का प्रयास 1970 में चिपको आंदोलन नामक में किया गया था। आगे देखिए, कोयला एवं पेट्रोलियम के भंडार सीमित है, ये क्षय योग्य प्राकृतिक संसाधन है, मतलब जो खत्म हो जाएगा फिर नहीं आएगा ना, वही हुआ। मान लीजिए अपनी खूब पेट्रोल से गाड़ी उड़ी चलाता है सब, अब बाद में खत्म हो जाएगा तो कहाँ से लाएगा, एक समय ऐसा आएगा कि भूखमरी धरेगा सबको। अवांछित जैविक एवं अजैविक पदार्थ या विकिरण जिससे मनुष्य, जीव, पौधे, प्राकृतिक संपदाओं, राष्ट्रीय एवं ऐतिहासिक धरोहर प्रभावित हो सके, प्रदूषण कहलाता है। हम्म। अब आगे कह रहा है कि प्लास्टिक, कागज, कांच, धातु एवं वस्तुएं का नए उत्पादों के निर्माण के लिए प्रयोग करना पुनः चक्रण कहलाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पुनः उपयोग मतलब किसी प्रयोग में लाई जा चुकी वस्तु का बार बार प्रयोग करना पुनः उपयोग कहलाता है। कोई वस्तु के बार बार उपयोग करेंगे तो। कम विद्युत खर्च के लिए मतलब हेतु मतलब के लिए घरों, कार्यालय एवं कारखानों में सी एफ एल बल्ब का प्रयोग करना चाहिए। उसके बाद है संसाधनों के संरक्षण के लिए तीन आर एस है, जैसे रिसाइकलिंग, ठीक है, रिड्यूस तथा रीयूज, ठीक है, रीयूज रीयूज, ठीक है, रिसाइकलिंग, रिड्यूस, रीयूज, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
भारत की वर्षा मानसून पर निर्भर है। भारत की वर्षा मानसून पर निर्भर है। वनों के पुनः पूरण के लिए वन महोत्सव कार्यक्रम द्वारा वृक्षारोपण की उपयोगिता बताई जा सकती है। ठीक है मेरे भाई, आगे ये है तो आगे ये आप लोगों को मैं बता दूंगा, ठीक है, आराम से बता दूंगा नेक्स्ट सेशन में। तो चलिए मेरे दोस्तों इतना ही पर समझ रहे हैं आप लोग, शेयर कर दीजिएगा मेरे भाई, ठीक है, और लाइक कर दीजिएगा, अपने फायदे के लिए सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों इतना ही पर, जय हिंद, जय भारत।